यहाँ छबडा दंगों का आरोपी मुख्य मंत्री के सरकारी आवास पर रेड कर्पेट पर चलता है रेड कार्पेट पर साथियों दंगाईयों के साथ साथ कॉंग्रेस के मंत्री बेहनों बेटियों पर अत्याचार करने वालों के साथ भी मजभूती से खड़े रहते हैं की बीते पांच वर्शों में राजस्तान में रैप के मामलों में में बलातकार के मामलों में गंबीर वृत्ति हुई यहां मुk मंत्री के करीभी मंत्री विधान सबा में खड़े होकर ऐसे अपरादियों को सवरक्षन देते हैं जब हमारी राजस्तान की बेटियां सुरक्षा के लिए सरकार को पुकार रही थी तो सरकार कह रही थी कि फर्जी आरोब मत लगाओ ये कॉंग्रेस वालों को राजस्तान की बेटियों के आंसू देखने की भी फुरसत नहीं है आप मुझे बताइए मेरे राजस्तान के भाई बेरों क्या हमारे देश में ऐसे संस्कार है क्या राजस्तान में ऐसे संस्कार है क्या कि कोई बेहन बेटी फर्जी मामले दर्ज कराए ये बेहन बेटियों का अपमान है कि नहीं है हमारे समस्कार का अपमान है कि नहीं है हमारे माताओं के सम्मान पर चोट है कि नहीं है ये कैसी भाशा भोल रहे हो रहे जो कॉंग्रेस सरकार जान माल और सम्मान के सुरुख्षा तक नहीं कर सकती उस सरकार को रहने का हग है क्या? एक पल भी रहने का हग है क्या? ऐसी सरकार जाने चाहिए कि नहीं जानी चाहिए?